तो भाई स्वागत है आप लोगों का फिर से एक न्यू व्लॉग में। तो आज की जो ये वीडियो है ये मेडिकल के ऊपर है, जो Haryana Police का मेडिकल है या फिर जो बेसिक मेडिकल होता है जो, तो उसके बारे में ये वीडियो है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि आंखों के बारे में आप लोगों को कि मैंने खुद ने अपना लेज़र करवाया हुआ है, ठीक है, आँखों का। तो बहुत सारे बच्चे वहाँ पे गए, मेडिकल हुआ उनका, तो वहाँ पे वो सोच रहे थे कि थोड़े बहुत ऊपर नीचे पैसे दे के करवा लेंगे। तो ये नहीं हुआ कि हाँ भाई पैसे दे दिए और आँखों का काम चल गया, ऐसा नहीं हुआ। कुछ बच्चे वहाँ पे दस पंद्रह बच्चे ऐसे आए थे, दस पंद्रह का दस बच्चे होंगे वहाँ पे बटालियन में हिसार। उन्होंने एट ए टाइम अपनी लेज़र कराई थी आँखों की, और एट ए टाइम तभी वहाँ पे आए थे। तो उनको थोड़ी दिक्कत तो होगी स्टार्टिंग में, एक महीना डेढ़ महीना दिक्कत होगी। तो इसलिए जो अगर आप लोगों का मेडिकल अभी नहीं हुआ है तो ये सोच रहे हो कि हाँ भाई आँखें का मान लो एक डेढ़ दो नंबर का आपका वो है तो ये करा लेना, मतलब एक नंबर का तो चल भी जाए लेकिन थोड़ा ज़्यादा नहीं चलेगा, क्योंकि मेरा एक पॉइंट पचास और एक पॉइंट पचहत्तर का था मेरा खुद का, तो मैंने लेज़र कराई थी उसके लिए। और मैंने लेज़र करा ली छः सात महीने पहले लेज़र करा ली थी, ठीक है। तो यही बोलूँगा कि अगर चाहते हो कि अपनी आँखों की वजह से बाहर ना निकले तो फ़िलहाल पहले ही अपनी लेज़र करा लेना, बाद में ये पंगा नहीं होगा कि हाँ भाई वहाँ पे रेस्ट लेते फिरोगे, जाओगे सर रेस्ट चाहिए एक महीना दो महीना। और अगर आप लोगों की ट्रेनिंग में हो गया नहीं ये दिक्कत, तो ट्रेनिंग में वो फिर कुछ नहीं सुनेंगे। ट्रेनिंग में आपको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी कंप्लीट, नहीं तो फिर आप मेडिकल दे के रेस्ट लोगे तो उन बच्चों से पीछे निकल पीछे रहोगे आप, जो बच्चे की ट्रेनिंग हो लेगी, ठीक है। तो अगला बैच आएगा, आप उसके साथ ट्रेनिंग करोगे। तो एक पॉइंट तो ये होगा कि हाँ भाई अपनी अगर आंखों की प्रॉब्लम है तो पहले ही करा लेना, जैसे मैंने करा ली थी छः महीने पहले करा ली थी मैंने, छः या सात महीने हो गए थे तो मैंने पहले करा ली थी। तो अब आँख सही है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक दूसरा ज़्यादा टफ भी नहीं है कि मेडिकल की ये सोच रहे हो कि हाँ भाई बिल्कुल ही मुश्किल है, नहीं इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा आसान भी नहीं है कि जितना सोच रहे हो कि हाँ भाई आपके इसमें प्राइवेट पार्ट भी चेक करेंगे जो सर्जन होगा, ठीक है। फिर आपका ये कान, इसके लिए एक छोटी सी मशीन आएगी तो उसमें से चेक करेंगे आपका कान कि हाँ भाई अपने मैल मूल सारे साफ़ कर लेना, ठीक है। कान से ज़्यादा तो ज़रूरत नहीं है, बस ये है कि थोड़ी बहुत माइनस चेक करेंगे तो थोड़ा साफ़ कर लेना बस, और कोई ज़्यादा वो दिक्कत लेने की बात नहीं है, ठीक है। कान हो गया, और आँख होगी, और आपकी एक तो ये चेक करवाएंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे मतलब दोनों भिड़नी नहीं चाहिए ये वाली, ठीक है, किसी की बिल्कुल भिड़ जाती है तो ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक ये होगी, और एक चल के दिखाएंगे वहाँ पे, जो भी ऑर्थो का होगा ना डॉक्टर, जो हड्डियों का डॉक्टर है, वो आपको वहाँ पे चल के दिखाएगा। एक पैर पे खड़ा होना है, एक टांग को ऊपर करना है, तो एक टांग पे खड़े होना थोड़ी देर पाँच दस सेकंड, फिर दूसरी टांग पे, फिर वो उठक बैठक लगवाएंगे कि हाँ भाई किसी चीज़ का ऑपरेशन तो नहीं हो रहा है पैरों का, वो चेक करेंगे, ठीक है। और जो ये नी मिलते हैं ना हमारे, जो नी मिलते हैं वो चेक नहीं की हमारी, और पता नहीं बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हाँ भाई चेक ही नहीं की थी ये चीज़ें तो। और एक तो ये नी की होगी, एक हाथ चेक किए थे, ठीक है। और ऑर्थो का तो यही था, ठीक है, ऑर्थो ज़्यादा होने के बस ये पूछा था कि अगर आप लोगों का ऑपरेशन हो रहा है तो बता दो, और नहीं हो रहा था तो चलो कोई नहीं, ठीक है। ऑर्थो का हो गया, इनका हो गया। एक है ई सी जी, जो आपकी धड़कन नापते हैं ना, वो नॉर्मल है या नहीं है। तो जब भी आप ई सी जी कराओगे तो एक तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं रहना है, ठीक है। और एक भाग्य भाग्य आते हो ना कि हाँ भाई जल्दी से करवा ले जल्दी से करा ले, तो वो चीज़ नहीं करनी है, क्योंकि अगर भाग्य भाग्य आओगे ना तो दिल की धड़कन तेज़ होएगी, तो जब आप करवाओगे ना वो नॉर्मल नहीं आएगी, वो हाई बढ़ी रहेगी, और जब तक वो नॉर्मल नहीं आएगी वो नॉर्मल लिखेंगे नहीं, ठीक है। तो बिल्कुल ही पाँच दस मिनट आराम से रेस्ट मार के, जैसे सोते वक्त फिर उठते हैं ना ऐसे नॉर्मल, बिल्कुल ऐसे आराम से वहाँ पे लेटना है, कुछ वो नहीं है। अरे आपकी वो कपिंग सी होती छोटी छोटी, तो वो लगा देंगे अपनी पूरी बॉडी पे यहाँ पे, ताकि सारी अच्छे से वो कर लें, ये रिकॉर्ड कर लें जो भी आएगी। तो इसलिए पाँच दस मिनट आराम से रेस्ट करके तब अपने वो कराना है ई सी जी, ठीक है। एक ई सी जी की होगी, एक होता है ब्लड रिपोर्ट। तो ब्लड रिपोर्ट आपकी ये जब भी आप जाओगे ना तो सबसे पहले ब्लड रिपोर्ट करा लेना अपनी, क्योंकि ब्लड रिपोर्ट में लगता है टाइम। मैं गया वहाँ पे, मैंने सबसे लास्ट में ब्लड रिपोर्ट करवाई थी, और मेरा दो दिन बाद मेरा मेडिकल होके वहाँ से आया था मैं हिसार बटालियन में। और कुछ बच्चों ने पहले करा ली थी, वो पहले ही चले गए थे, पहले ज्वाइनिंग हो गई थी उनकी, मेरे से पहले उनकी ज्वाइनिंग हो गई थी। हमारी नौ मार्च की है, उनकी सात मार्च की है, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहले अपना ब्लड टेस्ट करा लेना जाते ही वहाँ पे, ताकि टाइम ना लगे, क्योंकि ब्लड जब रिपोर्ट आएगी ना तो टाइम लगेगा, और चीज़ें तो सारा कुछ हो जाएगी तब की तभी, ब्लड रिपोर्ट में टाइम लगता है। उसमें आपका H I V, hepatitis B और ये टाई टाइफाइड का, टी बी, ये सारा कुछ ये चीज़ें चेक करेंगे आप लोगों का, ठीक है। एक दो चीज़ माइनर ऊपर नीचे हुई ना तो कोई दिक्कत नहीं है, एक दो चीज़ एक दो चीज़ों में, लेकिन ये है कि बहुत सारी ये ऐसे नहीं होनी चाहिए कि हाँ भाई किसी को काला बुखार आ रहा था वहाँ पे उस टाइम पे, तो फिर उनका दोबारा टेस्ट हुआ था, ब्लड टेस्ट हुआ था वापस से। तो ये कि हाँ भाई मेडिकल से पहले अपना थोड़ा बहुत हेल्थी चीज़ें खा लेना, और ये कुछ अल्कोहल का कंज्यूम करते हैं ना वो मत करना, ठीक है, जब टेस्ट होगा।
तो एक ब्लड टेस्ट का हो गया, इसमें बता दें आपका एच I we और ये सब टेस्ट होंगे। ज़्यादा तो मेन तो एच I we का है कि हाँ भाई एड्स का होता है, वो टेस्ट होगा आपका उसमें। और किस चीज़ का रहेगा आप लोगों का, लगभग जो चीज़ें हैं, हाँ एक आप आँखें चेक करेंगे ना उसमें वो भी क्या बोलते हैं उसको, कलर ब्लाइंडनेस, वो भी चेक हो गया आपकी कलर ब्लाइंडनेस। तो ये चलो नॉर्मल है, ये तो हर बच्चे को ये है कि हाँ भाई कर ही देगा वो तो। कलर ब्लाइंडनेस तो बहुत रेयर चांस है कि हाँ भाई किसी वो में हो, नहीं तो कलर ब्लाइंडनेस नहीं होती है। तो अभी तो मेडिकल की यही है, और कौन कौन से बाकी है, एक एक्सरे का है। एक्सरे का डॉक्टर आएगा, एक्सरे करेगा वो अपना, इसके चेस्ट चेस्ट का एक्सरे करेगा, आपकी चेस्ट की बनावट देखेगा वो कैसी बनावट है। और वैसे तो क्या पता हाँ भाई अगर डॉक्टर अवेलेबल नहीं हुआ ना तो आपका ऐसे भी काम चल जाए, और अवेलेबल हुआ तो वो करेगा भी। और वैसे अगर इतने बच्चे एकदम ज़्यादा आ गए ना तो मुश्किल है, वो करेगा आपका सीधा चेक करके वो ऐसे ही साइन करके दे देगा। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि हाँ भाई हमारा जींद हुआ था तो वहाँ पे ना कुछ ब्लड टेस्ट किया ना कुछ और, तो हमारा जहाँ सिरसा हुआ था ना उसमें तो ऐसा कुछ नहीं था, हमारा सारा कुछ चेक किया था इन्होंने, ठीक है। एक्सरे था, वो एक्सरे थोड़ा हुआ नहीं था क्योंकि इतने सारे बच्चे थे और जो पता है हाँ भाई डॉक्टर बहुत बिजी रहते थे, वहाँ पे पेशेंट भी आए हुए थे, उनको भी चेक करना है। तो इसलिए ये था कि हाँ भाई बस थोड़ी बहुत बच्चों की जांच कर रहे थे थोड़ी बहुत, और उसको फिट करके आगे भेज देते थे। और एक साइकेट्रिक होता है ना, जो मनोविज्ञान होता है, एक उस डॉक्टर के साइन होंगे आप लोगों को, वो आपसे बात करेगा, कुछ सवाल जवाब करेगा, उसको आपके आंसर देने आपको उनके, तो वो भी नॉर्मल, ज़्यादा बर्डन लेने की चीज़ नहीं है, तो वो भी हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। और कौन सा रह गया, और तो हो गया आइज़ हो गया, सर्जन हो गया, तो यूरिन टेस्ट भी होगा आप लोगों का। उसमें एक बात है, जब भी आप यूरिन टेस्ट करवाए पहले थोड़ा बहुत पानी पी लेना, और पहले ही अपने फ्रेश हो जाना, फ्रेश होने के बाद पानी पीना, फिर वो अपना यूरिन टेस्ट के लिए देना, ताकि कुछ भी टॉक्सिक पदार्थ आए ना तो वो पहले ही निकल जाए, और बाद में जो आएगा ना तो प्योर अच्छे से वो दें, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना कि हाँ भाई पहले ही अपना पानी पी के जो टॉक्सिक है वो पहले निकाल देना, क्योंकि बहुत सारी ये होती है कि सुबह से दोपहर तक करेंगे ही नहीं, ठीक है। तो ये अपना फ्रेश हो लेना पहले ही, और बाद में थोड़ा पानी कंज्यूम करके तब प्रेशर बनेगा, तब जाके अपना यूरिन टेस्ट कराना, ताकि टॉक्सिक पदार्थ ज़्यादा ना आए, ठीक है। तो यूरिन टेस्ट हो गया।
लगभग जो मेन मेन टेस्ट है मैंने वो आप लोगों को बता दिए हैं कि हाँ भाई ऐसे कुछ करना है। और आँख के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था कि हाँ भाई अपने पहले ही करा लेना अगर किसी की दिक्कत है तो, नहीं तो बाद में वहाँ पे एट ए टाइम करवाओगे तो दिक्कत आएगी आप लोगों को, ट्रेनिंग में दिक्कत आएगी। ट्रेनिंग में जब वो करवाएंगे, पीटी कराएंगे तो पीटी कराएंगे तो पीटी के वक्त वो कराते हैं कि हाँ भाई डिप्स मरवाएंगे आप लोगों से, फ्रंट रोल मरवाएंगे, ठीक है, एडवांस चलवाएंगे आप लोगों को, तो उसमें आप लोगों को दिक्कत आ जाती है क्योंकि अगर धूल कण से डिप्स मारोगे और फ्रंट रोल मारोगे तो आँखों में जाएगी धूल, तो वो आपको दिक्कत देगी आगे, इसलिए अपने पहले ही करा लेना ये चीज़ें। तो जो बेसिक बेसिक चीज़ें थी और जो अच्छी जो करनी चाहिए थी मेरे को कवर, वो मैंने आप लोगों को बता दी है। अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट हुआ तो मेरे को आप कमेंट में बता देना, उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी ही।